आप जिम में जाते हैं, खूब अच्छे से एक्सरसाइज करते हैं, घर पर आते हैं, शीशे में देखते हैं, कुछ भी नहीं। क्योंकि मैं अपनी लाइफ में बीपी, शुगर, जॉइंट पेन इस और इतने हैवी वेट के साथ मुझे बहुत सारे लाइफ में प्रॉब्लम आने। आज बहुत सारे motivational speaker जो ओवर वेट हैं। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom pan India. Hi friends, मैं बड़ी खुशी के साथ आपको एक बात कहना चाहता हूं कि अब जब मैं अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम्स करता हूं, वर्कशॉप्स करता हूं, सेमिनार करता हूं, तो हज़ारों की संख्या में लोग मुझे ऐसे मिलते हैं, कमेंट करते हैं, मुझसे बात करते हैं कि सर आपकी transformation को देखने के बाद हमने भी अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म किया। कोई कहता है मैंने एक्सरसाइज करना शुरू किया, कोई कहता है मैंने वेट लूज़ किया, कोई कहता है मैंने मस्कुलर बॉडी बनाई। बड़ी खुशी मिलती है कि अगर आप लाइफ में खुद कुछ करते हैं तो लोग आपसे प्रेरित होकर कुछ करना चाहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि 23 जनवरी 2017 की अगर मैं बात करूं तो मैं बहुत हैवी ओवरलोडेड वेटेड था। मतलब मेरा बॉडी वेट जो थे ना वो 96 केजी था, छियानवे किलो का मैं था और मेरी कमर का जो साइज़ था वो 47 इंचेस था। और इतने हैवी वेट के साथ मुझे बहुत सारे लाइफ में प्रॉब्लम आने लगी। मैं अपनी लाइफ में कुछ भी करता रहा, जल्दी थक जाता रहा, एनर्जी लेवल बहुत ज़्यादा नहीं था। एक दिन मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो गई और जब मैं डॉक्टर के पास गया तो पहली बार डॉक्टर ने मेरा बीपी चेक किया, शुगर चेक किया। तो मैंने पूछा बीपी एंड शुगर क्यों चेक कर रहे हैं? तो डॉक्टर ने कहा कि सर आपकी एज है ना उसके हिसाब से और जो आपका बॉडी वेट है और जितना आपका फैट है उसके हिसाब से आपको बीपी होने की संभावना है, शुगर होने की संभावना है और थोड़े दिन बाद तो जॉइंट पेन होना भी शुरू हो जाएंगे। उस दिन मुझे रियलाइज़ हुआ कि मुझे अपने आप को ट्रांसफॉर्म करना है। और दोस्तों transformation की जो जर्नी होती है ना वो बड़ी टिपिकल होती है। कहते हैं ना कि दो तरह का मोटिवेशन होता है, एक होता है एक्सटर्नल मोटिवेशन, एक होता है इंटरनल मोटिवेशन। आपने सलमान खान की मूवी देखी, टाइगर श्रॉफ की मूवी देखी, ऋतिक रोशन की मूवी देखी, उसके six pack abs, first class body, lean size, तो आपको लगा यार मैं भी transformation करता हूँ, है ना। इसको बोलते हैं मैं एक्सटर्नल मोटिवेशन। जब एक्सटर्नल मोटिवेशन होता है ना तो उसका बड़ा इंपैक्ट मैं आपको बताता हूँ क्या होता है। आप एक दिन सुबह जल्दी उठते हैं, सोचते हैं जिम करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, फिटनेस करेंगे। आप जिम में जाते हैं, खूब अच्छे से एक्सरसाइज करते हैं, घर पर आते हैं, शीशे में देखते हैं, कुछ भी नहीं, मतलब रिजल्ट नील बटे सन्नाटा, जीरो। नेक्स्ट डे आप फिर उठते हैं क्योंकि मोटिवेशन है आपके अंदर, एक्सटर्नल मोटिवेशन है। नेक्स्ट डे आप उठते हैं, बॉडी पेन करती है, फिर भी मोटिवेशन टूटता नहीं है। आप जिम जाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, घर पर आते हैं, शीशे में देखते हैं, जीरो। <laughs> और ऐसा कई हफ्ते तक लगातार चलता रहता है। और फिर आप उसके बाद आपको लगता है कि यार छोड़ो ना यार, एक इंच तो कमर कम नहीं हुई, पूरी बॉडी दर्द हो रही है, पूरे दिन का जो वर्क शेड्यूल है वो डिस्टर्ब हो गया। इसको कहते हैं एक्सटर्नल मोटिवेशन। और फ्रेंड जब इंटरनल मोटिवेशन आपके अंदर होता है ना, आपके अंदर एक जोश होता है, एक जज्बा होता है, एक जुनून होता है। आपको लगता है कि नहीं मुझे सब कुछ करना है। आप जिम जाते हैं, वर्कआउट करते हैं, घर आते हैं, शीशे में देखते हैं, जीरो। जिम जाते हैं, घर जाते हैं, शीशे में देखते हैं, वर्कआउट करते हैं, सब कुछ चेक करते हैं, ज़ीरो, सब कुछ बार बार चेक करते हैं, ज़ीरो। लेकिन जब लार्ज नंबर ऑफ डेज आप ये चीज़ें देखते रहते हैं, देखते रहते हैं, तो धीरे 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 जो आपका सफ़र था, जो आपने तय किया था, उसमें आपको परिवर्तन दिखाई देने लग जाता है। और कुछ महीने, कुछ हफ्ते, कुछ सालों बाद आप देखते हैं कि आपने जर्नी कहाँ से शुरू की थी, आप कहाँ तक पहुँच गए। मेरी लाइफ की जर्नी शुरू हुई थी 23 जनवरी 2017, जब मैं एक ओवरवेटेड था, 47 इंचेस कमर का साइज़, 96 किलो मेरा बॉडी वेट, और मैंने डिसाइड कर लिया था कि अपने आप को अब मैं ट्रांसफॉर्म करके ही छोड़ूंगा, क्योंकि मैं अपनी लाइफ में बीपी, शुगर, जॉइंट पेन, इस तरह की बीमारियों के साथ नहीं चलना चाहता। लगातार प्रयास करता गया, रूटीन अपना चेंज करता गया, कभी जिम, कभी स्विमिंग, कभी रनिंग, कभी जॉगिंग, कभी योगा, कभी एरोबिक्स, बहुत सारी चीज़ें मैं ट्राई करता गया। करते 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 धीरे धीरे रिजल्ट मुझे मिलने लगा। मेरे सूट साइज चेंज होने लगे, 44 से 42, 42 से 40, 40 से 38 और 38 से फाइनली 36। और जब मैंने लास्ट 18 अप्रैल 2018 को अपना बॉडी कॉम्पोजिशन देखा तो उस समय मेरा बॉडी वेट था 69 केजी और कमर का साइज़ 28 इंच, मतलब 27 केजी वेट मैंने लॉस किया और 18 इंचेस मैंने कमर के साइज़ में चेंज किया। और उसके बाद मेरा 18 अप्रैल 2018 को सिक्स पैक एब शूट हुआ। और फ्रेंड्स कहते हैं ना, जब आप एक टॉप अचीवमेंट हासिल कर लेते हैं ना, उसके बाद आपको लगता है सब कुछ ऐसे ही रहने वाला है। थोड़े दिन बाद, मतलब 18 अप्रैल की अगर बात करूं तो कुछ दिन बाद मैं एक्सरसाइज और ऐसी करता रहा, अपने आप को transformation में और आगे ले जाता चला गया। फिर अचानक लॉकडाउन हो गया और जब लॉकडाउन हुआ तो सब कुछ दोबारा छूट गया, सारे जिम बंद हैं, सारे एक्सरसाइज बंद है, घर पर आप रह रहे हैं, घर की डाइट कर रहे हैं, रनिंग हो नहीं रही, जॉगिंग हो नहीं रही, एक्सरसाइज हो नहीं रही। धीरे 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 body transformation जो किया था वो फिर दोबारा नील बटे सन्नाटा हो गया, है ना। लेकिन इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किन परिस्थितियों में हैं, फ़र्क इस बात से पड़ता है आप कैसा सोचते हैं, आप क्या करना चाहते हैं, आप क्या बनना चाहते हैं, आप कैसा दिखना चाहते हैं। और एक बार जो अपनी लाइफ में चीज़ आप अचीव कर लेते हैं ना, उसको अचीव करने का जब दोबारा प्रयास करते हैं तो कम समय में आप वो सारी चीज़ें हासिल कर लेते हैं। और उसके बाद तो 2019 में, 2020 में, 21 में मैंने लगभग 4 बार सिक्स पैक एब शूट किया। और मैं बहुत खुशी के साथ ये बात कहता हूँ और बहुत गर्व मुझे महसूस होता है कि इन वीडियोस को देखकर हज़ारों लोगों ने अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म किया। और अब तो इसका प्रभाव मोटिवेशनल स्पीकर्स पर भी पड़ने लगा है। आज बहुत सारे motivational speaker जो ओवरवेट हैं, उन्होंने जिम ज्वाइन कर लिया, एक्सरसाइज शुरू कर लिया, फिटनेस चैलेंज शुरू कर दिया है, है ना। तो फिटनेस चैलेंज करते हैं, अच्छी बात है, आप अचीव करते हैं, अच्छी बात है, ताकि आप भी बहुत सारे लोगों के लिए एक माइलस्टोन हो, आपको लोग देखें, आपसे इंस्पायर हों और इंस्पायर होने के बाद वो भी सिक्स पैक ऐप बनाए। इस तरह का बॉडी वेट था मेरा। और दोस्तों हम लोगों के साथ एक बात और भी है, क्योंकि हर हफ्ते हमारी 2 से 3 वीडियो यूट्यूब पर अपलोड होती है, तो मैं आपसे कहता हूं सबसे पहले आप 2016 के वीडियोस देखिए, मेरे यूट्यूब चैनल पर कुछ पीछे जाइए, क्योंकि जो बात मैं कह रहा हूं ना कि कहां से मैंने शुरुआत की और कहां तक मैं पहुंचा, इस बात का प्रूफ आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा। फिर 2017 के वीडियोस देखिए, फिर 2018 के वीडियोस देखिए, फिर 2019 के वीडियोस देखिए, फिर 2020, 21 और 22 के लगातार वीडियो आप देखते आ रहे हैं। तो आपको पता चलेगा कैसे जो ग्राफ था वो up and down, up and down, up and down होता गया। और मैंने अपना लक्ष्य जो ये कमर साइज़ 47 इंचेस था, इसको 28 इंचेस तक मैं लेकर आया। जो बॉडी वेट 96 केजी था उसको मैं 69 केजी और उसके बाद 67 केजी तक लेकर आया। और बहुत सारे स्पीकर्स ने इस बात से मोटिवेट होकर कि एक motivational speaker कर सकता है तो हम भी तो motivational speaker हैं, हमें भी ऐसा करना चाहिए। challenges लिए, बहुत सारे लोग बीच में हार गए और बहुत सारे लोग आज भी transformation की जर्नी में लगे हुए हैं। मैं ईश्वर से कामना करता हूँ वो अपनी जर्नी में ज़रूर कामयाब हों, ताकि बहुत सारे लोग उनको देखकर इंस्पायर जो होते हैं वो भी उस मुहिम में शामिल हों और अपनी बॉडी को ट्रांसफॉर्म करें। बहुत सारे लोगों ने मुझे पूछा कि सर इसके लिए आपने किया क्या? देखिए दोस्त, करना क्या है ये हर व्यक्ति को पता है, करना क्या है ये हर व्यक्ति को पता है, पर करना कैसे है इस पर अमल करना सबसे इंपॉर्टेंट बात है। तो कुछ पॉइंट्स मैं आपको बताना चाहता हूं जो आप कर सकते हैं अगर आप फिटनेस पे अपनी बॉडी को ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं कि कैसे transformation करें अपनी बॉडी का। नंबर वन, डेली वर्कआउट करें, एक नियम बनाएं, आप रोज़ाना वर्कआउट करें। क्या होता है जब हम एक ही तरह की एक्सरसाइज करते रहते हैं ना, तो कई बार माइंडसेट ना एक मोनोटोनस हो जाता है, उसको लगता है कि नहीं यार बोर हो रहा हूँ मैं, तो क्या चेंज करें। कभी आप जिम करें, योगा करें, जॉगिंग करें, रनिंग करें, स्विमिंग करें, एरोबिक्स करें, जुम्बा क्लासेस जाएं, जो भी एक्टिविटी जिसमें आप अपना फिजिकल वर्कआउट कर सकते हैं वो सारी एक्टिविटीज़ को करें। और जब जब आपका मूड स्विंग हो जाए तो आप उस एक्टिविटी को चेंज कर लें। उसके बाद में मैनेज योर डाइट। कहते हैं कि 70% जो रोल है ना वो डाइट का है और 30% जो रोल है वो आपके वर्कआउट का है, इसीलिए अपने डाइट को ज़रूर मैनेज करें। और मैंने बहुत सारे लोगों के से सुना हुआ है कि चीट मील होती है एक, और चीट मील क्या होती है कि हफ्ते में एक दिन अपनी मर्जी का जो मर्जी खाएं। बचपन में आपने कभी वो गेम खेला है जहाँ पर हम रेत से बहुत सारे मकान बनाते हैं, कई कई मंजिलों की इमारतें बना लेते हैं, और उसके बाद क्या होता है, जैसे एक मंजिल बनाई, दो मंजिल बनाई, थोड़ी सी बिल्डिंग बनाई, फिर वही बच्चे उसके ऊपर कूदना शुरू कर देते हैं और उनमें से कुछ मंजिलें ढह जाती हैं, कुछ वो रेत के मकान जो होते हैं वो गिर जाते हैं। तो चीट मील भी वही काम करती है। आप बड़ी मुश्किल से छः दिन अपना ट्रैक बहुत बढ़िया बनाते हैं और चीट मील करके उसमें से कुछ मंजिलें, कुछ इमारतें ढा देते हैं। तो चीट मील कभी ना करें। मैंने अपनी लाइफ में चीट मील कभी नहीं किया और मैं अपनी डाइट को लेकर ना बहुत कॉन्शियस हूँ।
और जितने ज़्यादा कॉन्शियस आप चीज़ों को लेकर होंगे, जितने ज़्यादा दृढ़ निश्चय के साथ आप चीज़ों को करेंगे ना, उतनी जल्दी आपको रिजल्ट मिलने वाले हैं। चीट मील कभी ना करें, टेक प्रॉपर स्लीप। कई बार क्या होता है, जब हम एक्सरसाइज करते हैं, वर्कआउट करते हैं, बॉडी बहुत थक जाती है, बिजनेस का प्रेशर है, जॉब का प्रेशर है, प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हमारे ऊपर हैं, उसके बावजूद आप अच्छी नींद लें। और अच्छी नींद का मतलब ना सात से आठ घंटे नहीं होता, अच्छी नींद का मतलब है कि आपकी बॉडी बिल्कुल रिलैक्स हो जाए। कई बार देखा गया है कि छः से सात घंटे में बॉडी रिलैक्स होती है, किसी की आठ से नौ घंटे में होती है, किसी की नौ से दस घंटे में होती है। तो प्रॉपर स्लीप लें, और प्रॉपर स्लीप लेने से पहले रात को जब सोए ना तो अपना मोबाइल अपने आप से दूर रखें। बहुत सारे लोग लास्ट में भी सोने से पहले भी मोबाइल का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, तो पूरे टाइम माइंड में वही सारी साइकिल चल रही होती है। कम से कम एक घंटा पहले सोने से पहले मोबाइल का इस्तेमाल बंद कर दें ताकि आपका माइंड बिल्कुल कूल हो सके। उसके बाद नेवर लूज होप, कभी भी आशा ना खोएं। क्या होता है, मैंने आपको बताया ना कि कुछ ही कदम जब हम चलते हैं ना तो हमें लगता है हमने बहुत दूरी पार कर ली है, लेकिन रिजल्ट कुछ मिलता नहीं है, तो लोग वहाँ पर होपलेस हो जाते हैं। वहीं पर उनका दृढ़ निश्चय होता है वो टूट जाता है, क्योंकि एक्सटर्नल मोटिवेशन है। इंटरनल मोटिवेशन आपको ये बताएगा कि आप छः महीने, एक साल, दो साल, तीन साल जब लगातार सब कुछ करते रहेंगे तो आपकी लाइफ ट्रांसफॉर्म हंड्रेड परसेंट होगी। इसीलिए कभी भी आशा ना खोएं, ऑलवेज बी पॉजिटिव, हमेशा सकारात्मक दृष्टिकोण रखें। मैंने देखा है लोग जिम में आते हैं और उसके बाद भी रोते रहते हैं, यार मेरी बॉडी कम नहीं हो रही, मेरा फैट कम नहीं हो रहा, मेरा मसल डेवलप नहीं हो रहा, मेरा बॉडी पेन हो रहा है। तो जो ना पॉजिटिव माइंडसेट नहीं होगा ना तो रिजल्ट भी जो होंगे वो पॉजिटिव नहीं आएंगे। इसीलिए माइंडसेट को पॉजिटिव रखें और स्टे मोटिवेटेड। हमेशा आपके अंदर ऊर्जा होनी चाहिए। मैंने देखा बहुत सारे लोग बड़े मरे मरे से आते हैं जिम के अंदर, जैसे कि उनको ज़बरदस्ती धक्का देकर भेजा गया है। तो ऐसा कभी ना करें, मोटिवेटेड रहें। आपको लगता है मॉर्निंग एक्सरसाइज करनी है, मॉर्निंग करें, इवनिंग करना है इवनिंग करें, किसी भी टाइम करें, कोई फर्क नहीं पड़ता। कहते हैं ना अर्ली मॉर्निंग ज़्यादा बेनिफिट होता है, इवनिंग में ज़्यादा कम बेनिफिट होता है, ऐसा कोई भी डिफरेंस नहीं है। जब आप अपने मन से पूरी शिद्दत से एक्सरसाइज करते हैं ना तब आपको बेनिफिट होता है। इसीलिए मोटिवेटेड रहें। ये छः स्टेप्स अगर आप अपनी लाइफ में फॉलो करते हैं, इन पर फोकस करते हैं, तो आप भी अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। और अब मैं करने जा रहा जा रहा हूँ पांचवी बार सिक्स पैक एब शूट, जो 27 सितंबर 2022 को मैं करने जा रहा हूँ, है ना। तो कहते हैं ना कि जब आप लक्ष्य केंद्रित होते हैं, आप तिथि निर्धारित करके कोई काम करते हैं, उस निर्धारण के हिसाब से आप अपना प्लानिंग करते हैं, तो आप वो लक्ष्य आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। और एक बार जब आपका कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाता है तो चीज़ें आपको बहुत आसान लगने लग जाती हैं। ज़रूरत है इन सभी छः स्टेप्स को फॉलो करने की, और एक अच्छा मेंटोर ज़रूर बनाएं जो आपकी लाइफ की फिटनेस जर्नी में आपको हेल्प कर सके। कोच की हेल्प ज़रूर लें, क्योंकि गुरु चाणक्य ने कहा था कि यदि सारा जीवन अनुभव करके आगे बढ़ने पर लगवा दोगे ना तो एक जीवन कम पड़ जाएगा। ज़रूरत है सही मार्गदर्शन की। अच्छा डाइटिशियन आपके पास होना चाहिए, अच्छा कोच आपके पास होना चाहिए, अच्छा motivational speaker आपके पास होना चाहिए, अच्छी लर्निंग आपके पास होनी चाहिए, नॉलेज आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि body transformation is a science, it's not based on hard work. इस साइंस को आप समझेंगे तो आप आसानी से ट्रांसफॉर्म कर पाएंगे। तो मैं आप सभी का बहुत बहुत हृदय की गहराइयों से धन्यवाद करता हूं। आप सभी लोगों ने मेरी transformation को पसंद किया और आप भी transformation करने के लिए तैयार हैं। और आप लोगों को देखते हुए बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर्स भी अब transformation की जर्नी में लगे हुए हैं। लेकिन उसके बावजूद मुझे लोगों ने कहा, you are India's first motivational speaker fat to fit transformed. मैं भारत का पहला ऐसा motivational speaker बना जिसने fat to fit transformation किया। इस खिताब के लिए मैं आपका हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और आगाज़ करता हूं सभी स्पीकर्स के लिए कि अगर आप ओवरवेटेड हैं, अगर आप एक्स्ट्रा बॉडी फैट के साथ चल रहे हैं, तो आप अपने आप को ट्रांसफॉर्म करें ताकि आपसे इंस्पायर होकर आपके लोग, आपके फॉलोअर, आपके लवर वो भी transformation करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।